हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे COURT RECRUITMENT 2022, यानी कोर्ट में नई भर्ती आई हुई है उसके बारे में बात करेंगे, जिसमें कि 7682 PERMANENT POSTS के लिए वैकेंसी आई हुई है और इसमें सैलरी आपको अराउंड 40,000 के आसपास पर मंथ मिलने वाला है। आ, कुछ पोस्ट हैं जिसमें कि 10th पास कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे, कुछ, कुछ पोस्ट ऐसे हैं 12 एनी GRADUATE और पीजी कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे। आ, पोस्ट का नाम यहाँ देख सकते हैं क्लर्क, जिसमें कि 3325 पोस्ट है। स्टेनोग्राफर के लिए 1562 पोस्ट है और कोर्ट रीडर के लिए यहाँ पर देख सकते हैं 1132 पोस्ट है और पियोन ऑर्डरली के लिए आपका 1673 पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है। तो चलिए हम ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं, वहाँ पर हम देखते हैं इसको। यह है आपका ऑफिशियल वेबसाइट, जहाँ पर आपको यहाँ पर चार ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, ये 1 2 3 4। यहाँ पर नोटिस नंबर 1 जो है आपका क्लर्क पोस्ट के लिए है, आ, नोटिस नंबर 2 यहाँ देख सकते हैं स्टेनोग्राफर के लिए, और 3 जो है आपका कोर्ट रीडर, और 4 जो है आपका पियोन ऑर्डरली के लिए है। तो इस तरह से अलग-अलग यहाँ पर पीडीएफ है जिसको अप्लाई करना चाहिए जिस पोस्ट के लिए, वहाँ पर इससे डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ और डिटेल में रीड कर सकते हैं। लिंक हम वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ पर भी आप जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए हम वन बाय वन करके देख लेते हैं इसको डाउनलोड करके। तो सबसे पहले हम यहाँ देख सकते हैं नोटिस नंबर 1 जो है one by two thousand twenty two, यहाँ पर देख सकते हैं क्लर्क पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ 3325 पोस्ट है टोटल, लेवल 4 का जॉब है और इसमें फॉर्म भरने का जो डेट दिया है 20/9/2022 और लास्ट डेट आपका 20/10/2022 तक इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। आ, इसमें आ, आपका ग्रेजुएशन डिग्री मांगा गया है, बैचलर डिग्री होनी चाहिए और कंप्यूटर का नॉलेज ज़रूरी है और गुड मोरल करेक्टर होना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हैं ये आपका क्वालिफिकेशन है और ये नोटिस जो काफ़ी लंबा है, इसको पढ़ने में काफ़ी टाइम लगेगा, तो मेन मेन चीज़ों को हम देख लेते हैं। यहाँ पर 1/9/2022 को अगर मेल कैंडिडेट्स हैं तो कम से कम 21 और मैक्सिमम 37 होना चाहिए और फीमेल कैंडिडेट्स हैं तो आपका 21 से 40 के बीच में होना चाहिए। उस तरह से बैकवर्ड क्लास में आते हैं तो 21 से 40 यहाँ आप देख सकते हैं, और अगर एस सी एस टी में आते हैं मेल फीमेल दोनों तो मिनिमम 21 से 42 साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो अगर आप जनरल हैं, बीसी हैं, ईबीसी हैं, ईडब्ल्यूएस हैं तो आपका 800 और फिजिकली चैलेंज हैं या एससी एसटी में आते हैं तो 400 आपका ये फीस स्ट्रक्चर है। आगे इसका सिलेक्शन प्रोसेस देख सकते हैं, प्री टेस्ट होगा और रिटन टेस्ट में आपका 90 मार्क्स यहाँ देख सकते हैं, इंटरव्यू भी होगा। आ, इसके सिलेबस को हम डिटेल में आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। आ, यहाँ पर इसको नहीं देख रहे हैं क्योंकि आ, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए हम मेन मेन चीज़ों को देख लेते हैं। इसके सिलेबस पर हम अलग वीडियो बना देंगे, उसको आप देख लीजिएगा कैसे पढ़ना है क्या पढ़ना है। तो चलिए नोटिस नंबर 2 देख लेते हैं।
यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, ये आपका two oblique two thousand twenty two, ये स्टेनोग्राफर का पोस्ट है, जिसमें कि one thousand five hundred sixty two post के लिए वैकेंसी आई हुई है। ये भी लेवल फोर का ही जॉब है, यहाँ आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी सैलरी मिलने वाली है आपको। और ये भी डेट आपका यहाँ देख सकते हैं बीस नौ दो हज़ार बाईस से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और बीस दस दो हज़ार बाईस तक लास्ट डेट है। इसमें बैचलर डिग्री यानी GRADUATE होना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से कहीं से, आ, साथ ही साथ स्टेनोग्राफी आपको आना चाहिए, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी होगा, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर एज क्राइटेरिया मिनिमम इक्कीस साल रखी गई है और मैक्सिमम थर्टी सेवन मेल कैंडिडेट्स के लिए, फीमेल के लिए यहाँ पर इक्कीस से चालीस और यहाँ पर बीसी के लिए भी आ, इस तरह से देख सकते हैं। अगर एस सी एस टी में आते हैं तो आपका इक्कीस से बयालीस साल आपका एज होना चाहिए। और यहाँ पर फीस स्ट्रक्चर भी सेम है, देख सकते हैं, आठ सौ रुपया आपका और चार सौ रुपया। अगर आप एस सी एस टी में आते हैं या फिजिकली चैलेंज है तो चार सौ रुपये और बाकी सबके लिए एट हंड्रेड। और इसका भी हम जो है सिलेबस पर अलग, अलग डिस्कस कर देंगे। आगे नोटिस नंबर थ्री देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नोटिस नंबर थ्री है, three oblique two zero two two आपका आ, पोस्ट का नाम है court reader cum deposition writer. यहाँ पर one thousand one hundred thirty two post के लिए वैकेंसी आई हुई है। ये भी आपका लेवल फोर का जॉब है, बहुत अच्छा जॉब कर सकते हैं। आ, ये भी आपका बीस नौ से आपका फॉर्म भरा जाएगा, बीस दस तक आप अप्लाई कर सकते हैं। आ, एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ देख सकते हैं, बैचलर डिग्री होनी चाहिए, किसी सब्जेक्ट से कहीं से किए होंगे तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ हिंदी और इंग्लिश में टाइपिंग आपको आना चाहिए और कंप्यूटर नॉलेज मांगा गया है, यहाँ पर देख सकते हैं। और फीस स्ट्रक्चर भी इसमें सेम है। और क्या कहते हैं एज, एज ग्रुप की बात करें तो अगर मेल कैंडिडेट्स हैं तो इक्कीस से सैंतीस और फीमेल है तो इक्कीस से चालीस और बाकी यहाँ देख सकते हैं इक्कीस से चालीस। एस सी एस टी में आते हैं तो इक्कीस से बयालीस साल आपका एज होना चाहिए, तब आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और बाकी यहाँ पर देख सकते हैं सेम क्राइटेरिया है। फीस स्ट्रक्चर यहाँ देख सकते हैं, जनरल है, बीसी है, ईबीसी है, ईडब्ल्यूएस है तो आठ सौ रुपये, एस सी एस टी और फिजिकली चैलेंज में आते हैं तो चार सौ रुपये है। इसका जो सिलेबस इस पर भी हम डिस्कस बाद में करेंगे। अब देख लेते हैं नोटिस नंबर फोर, यहाँ देख सकते हैं four oblique two thousand twenty two. यहाँ पर आप देख सकते हैं one thousand six hundred seventy three post के लिए वैकेंसी आई हुई है। पियोन और ऑर्डरली के लिए लेवल वन का जॉब है ये। आ, और आ, इसमें जो है फॉर्म भरने का जो डेट है बीस नौ से शुरू हो रहा है और बीस दस दो हज़ार बाईस तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। आ, इसमें 10th पास मिनिमम मांगा गया है, यानी कम से कम आपका दसवीं पास होना चाहिए, उसके ऊपर एजुकेशन है तो ठीक है, कोई बात नहीं, दसवीं बारहवीं ग्रेजुएशन सब लोग अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर। तो मिनिमम आपका 10th मांगा गया है। और यहाँ पर अदर चीज़ें आप देख सकते हैं। आ, इसमें देख सकते हैं एज ग्रुप की बात करें तो 18 साल मिनिमम होना चाहिए और 37 साल मैक्सिमम होना चाहिए मेल कैंडिडेट्स के लिए, फीमेल के लिए 40 साल, 18 से 40 साल और बाकी भी हैं। और एस सी एस टी में आपका 18 साल से 42 साल के कैंडिडेट्स इसको अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ पर हम फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो देख सकते हैं अगर जनरल में आते हैं, बीसी में आते हैं, ईबीसी, ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो छः सौ रुपये और फिजिकली चैलेंज है या एस सी एस टी में आते हैं तो तीन सौ रुपये फीस स्ट्रक्चर मांगा गया है। हाँ, इसमें भी यहाँ देख सकते हैं रिटन एग्ज़ाम होगा, इंटरव्यू होगा, तो इसके सिलेबस और इसकी एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करें उसके बारे में हम डिटेल में कमिंग वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो ये वैकेंसी आई हुई चार तरह के पोस्ट हैं और एजुकेशन क्वालिफिकेशन अलग अलग मांगा गया है, तो अगर आप एलिजिबल हैं तो फॉर्म भर सकते हैं। ये यहाँ आप देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और सेशन कोर्ट यहाँ देख सकते हैं पटना में वैकेंसी आई हुई है। इस फॉर्म को कोई भी कैंडिडेट भर सकता है, आप कहीं से हैं ऑल ओवर इंडिया तो इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे और किसी भी यूनिवर्सिटी से GRADUATE हैं या 10th पास हैं कह सकते हैं, तो जो भी फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप भर सकते हैं। इस तरह से हमने देखा मेन मेन पॉइंट्स और इसका पीडीएफ आप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। लिंक हम वीडियो को नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ पर टेलीग्राम चैनल पर भी आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। और वीडियो में बताई गई चीज़ें आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और आ, अपने सभी दोस्तों में शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स जो इस फॉर्म को भरना चाहते हैं भर सकें। और चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि नए नए अपडेट्स जब भी हम आपके लिए लाएँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि आपके पास कोई क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने व्हाट्सएप नंबर भी दे रखा है, वहाँ पर भी संपर्क करके जानकारी ले सकते हैं।